Hey students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पे। आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, बिल्कुल स्मूथ एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कर सकें। सो लास्ट क्लास में मैंने आपको सिखाया था कि किस तरीके से जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट एनवायरनमेंट पे अपने शरीर में पानी के मात्रा को रेगुलेट करते हैं। मैंने आपको सिखाया था कि किस तरीके से मराइन एनवायरनमेंट में रहने वाली मछलियाँ अपने शरीर में सॉल्यूट मतलब नमक के कॉन्सेंट्रेशन को बैलेंस करती हैं और किस तरीके से पानी की मात्रा को बनाए रखती हैं। किस तरीके से फ्रेश वाटर में रहने वाली जो फिशेज रहती हैं वो किस तरीके से एक्स्ट्रा वाटर को बाहर निकालती हैं और नमक को बचाती हैं। फिर मैंने आपको बताया कि टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में रहने वाले हम लोग, जैसे कि हम लोगों को इतना पानी निकालना होता तो हम इतना निकालते हैं फॉर द यूरिया. फिर मैंने आपको बताया कि टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में भी जो लोग वहाँ रहते हैं, मतलब जो एनिमल्स वहाँ रहते हैं जहाँ बिल्कुल पानी नहीं होता, तो वो अपने शरीर को कैसे बैलेंस करते हैं। तो आज so this is all about it. Now let's focus on the main part which is the excretion in the human beings. ठीक है, सो ये आपके पूरे एक्सक्रीटरी पार्ट्स हैं। ठीक है, मैं कुछ भी शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि ये पूरे एक्सक्रीटरी पार्ट्स हैं। जैसे स्किन से आप क्या लॉस करते हैं, स्किन से हम लोग स्वेट लॉस करते हैं। ठीक है, जैसे कि लंग से हम लोग क्या लॉस करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लॉस करते हैं। ठीक है, किडनी से हम क्या लॉस करते हैं, यूरिया लॉस करते हैं। ओके, ब्लैडर से हम क्या लॉस करते हैं, यूरिन लॉस करते हैं। ठीक है, लार्ज इंटेस्टाइन से हम क्या लॉस करते हैं, स्टूल मतलब फीकल मैटर लॉस करते हैं। ओके, लीवर से हम बाइल सॉल्ट्स को रिमूव करते हैं, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन, जो कि एक वेस्ट प्रोडक्ट होता है। सो, आपकी बॉडी में इतने Excretory Organs होते हैं। बेसिकली एक्सक्रीशन होता क्या है? Excretion is the removal of the metabolic waste from the body. ठीक है, ओके, जैसे कि अगर आप लार्ज इंटेस्टाइन से कोई भी चीज निकाल रहे हैं तो इस प्रोसेस को आप क्या कहते हैं, डिफिकेशन। क्या कहते हैं बच्चों, डिफिकेशन। डिफिकेशन का मतलब ये है कि अगर आप अपने शरीर से कोई भी अनडाइजेस्टेड वेस्ट जो कि डाइजेस्ट नहीं हुआ है, अगर उसे आप बाहर निकाल रहे हैं तो उसे आप कहते हैं defecation. So defecation is the removal of the undigested waste from the body. ठीक है, सॉलिड वेस्ट। ओके, अगर आप कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल रहे हैं then how, which organ you will use, tell me, tell me, आप यूज करेंगे फेफड़ों को। ठीक है, okay, so the carbon dioxide and water are the metabolic waste. ठीक है, और कहाँ से रिमूव करते हैं हम इसको, रिमूव करते हैं भाई आपके लंग्स से। ओके, जैसे कि अगर मैं बात करूं किसकी, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स वगैरह की, तो ये भी आप कहां से रिमूव करते हैं, डिफिकेशन से। ठीक है, so these are the sum of the product and the organ by which we defecated. Okay, now let's talk about what is the main aim of the excretory system. सबसे पहले एम जान लेते हैं।
हमारा लक्ष्य क्या है कि हमें एक्सक्रीटरी सिस्टम में क्या पढ़ना है, ठीक है। ऐसे थोड़ी बिना लक्ष्य के चलते रहेंगे। तो मैंने आपको हर चीज स्टेप बाय स्टेप बताई। अब मैं आपको बता रही हूँ कि basically what is our aim, हमारा एम क्या है एक्सक्रीटरी सिस्टम का। The main aim of the excretory system is to remove the metabolic waste, ठीक है। मेटाबॉलिक वेस्ट से मतलब कि हम जो भी खाते तोड़ते हैं, जो भी वेस्ट बचता है, उन सबको फिल्टर आउट करके बाहर निकालना है थ्रू द किडनी. अगर हम कोई चीज़ तोड़ते हैं उससे गैस निकलती है तो उसको निकालना है थ्रू द लंग्स. अगर कोई चीज़ सॉलिड है और वेस्ट हो गई तो उसको निकालना है थ्रू द डिफिकेशन, ठीक है। अच्छा, क्यों निकालना है इसको? uh, क्योंकि ताकि इससे हमारी बॉडी को कोई हार्म ना हो, ठीक है। बट हमेशा वही चीज़ निकालनी है जो कि यूजलेस होनी चाहिए, किसी को कोई भी यूज नहीं होना चाहिए, ओके। अ, अगर वो बॉडी में एक्सेस हो जाए तभी बाहर निकालना चाहिए। एक्सेस का मतलब ऐसा नहीं कि इंतजार करे रहो, स्टोर करते रहो, मतलब एक्सेस हो ही जाता है तभी अपन बाहर निकालते हैं, ठीक है। It also helps to maintain the osmoregulation. मैंने आपको बताया कि जब आपके शरीर में पानी बहुत ज़्यादा हो जाता है तो आप एक्स्ट्रा पानी बाहर निकालते हैं। जब आपके शरीर में यूरिया बहुत ज़्यादा हो जाता है तो आप यूरिन से यूरिया बहुत ज़्यादा निकालते हैं। तो it always maintain the osmoregulation, solute and solvent concentration, ठीक। And also keep the body in the homeostasis. हमेशा आपकी बॉडी में टेम्परेचर, वाटर, सॉल्यूट, इन सब का रेगुलेशन करके रखता है कौन? Excretory system. So our main aim of the excretory system to maintain the homeostasis. Homeostasis मतलब balance, okay. So our main aim of the excretory system to maintain what? Homeostasis, ठीक है। सो होमियोस्टेसिस में हमें क्या क्या मेंटेन करना है? हमें पानी मेंटेन करना है, हमें टेम्परेचर मेंटेन करना है, ठीक है। जैसे ये देखिए टेम्परेचर 37 होना चाहिए, लोअर हो गया तो आपको ठंड लगेगी। वाटर जो है परसेंटेज जो है तो आपका ऑलमोस्ट 70% होना चाहिए, अगर 70% नहीं है तो बॉडी में पानी की कमी हो जाएगी। So we need to maintain the temperature, water and our this body balance, ठीक है। सो होमियोस्टेसिस के अंदर टेम्परेचर और वाटर आता है, जिसके जिसके अंतर्गत आपको सॉल्यूट, सॉल्वेंट और टेम्परेचर को बैलेंस करना होता है। So what is the main aim of the excretory system? To maintain your, to balance your body, ठीक है। Now let's talk about the excretory organs in the invertebrate. जैसे कि अगर मैं बात करूं कि एक्सक्रीटरी ऑर्गन हम लोगों में क्या है बच्चों, तो सीधी सी बात है अपने में एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या है? किडनी है, स्किन है, लंग्स है, इंटेस्टाइन है। पर हर ऑर्गेनिज्म में ऐसा नहीं होता, क्योंकि हर ऑर्गेनिज्म में किडनी नहीं पाई जाती है। हर ऑर्गेनिज्म में अच्छा वेस्ट तो बाहर निकालना ही है ना, अगर वेस्ट को एक्यूमुलेट करने लगेंगे तो बॉडी क्या होगी, खराब हो जाएगी, डैमेज हो जाएगी। तो we always need to remove the waste. ये चीज़ हमेशा आप याद रखिए, ठीक। और इसे रिमूव करने के लिए इनवर्टिब्रेट्स में जिनके पास रीढ़ की हड्डी नहीं होती है उनके पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ऑर्गन्स पाए जाते हैं। So in most of the invertebrate, these structures are simple tubular forms that the vertebrate has a complex tubular organ. अगर मैं बात करूं इनवर्टिब्रेट्स की तो उनके लिए एक्सक्रीशन के लिए क्या होते हैं, उनके पास छोटे छोटे ट्यूब्स होते हैं बाहर निकालने के लिए। पर यहीं अगर हम लोग अपनी बात करें, रीढ़ की हड्डी वाले को बात करें, तो ये ट्यूबुलर ऑर्गन एक ट्यूबुलर जो ट्यूब्स रहती हैं ये एक ऑर्गन का सिस्टम का फॉर्म कर, ऑर्गन बना लेती है जिसको कॉल्ड एज किडनी। जैसे हमारे पास जो किडनी है बच्चों, उसमें बहुत सारी ट्यूब्स हैं। आई बात समझ में? तो we have so many tubes in the kidney. So ये किडनी जो ट्यूब्स होती हैं अल्टीमेटली काम ट्यूब का ही है। जैसे इनवर्टिब्रेट में सिंपली ट्यूब पूरे बॉडी में फैली हुई है, उनके पास बेचारों के पास कोई स्पेशल ऑर्गन नहीं है, ठीक है, बेचारे हैं, छोटे छोटे हैं, ओके। पर हमारे पास ऑर्गन है और हमारे ऑर्गन के पास भी बच्चों क्या है, ट्यूब्स ही हैं, ओके। चलो next, now let's talk about the smaller organism. अच्छा, मैंने ये बताया भी था आपको, जैसे कि जो ऑर्गन, जैसे excretion through the contractile vacuole, okay, ये मैंने आपको पढ़ाया भी था। मैंने आपको इसमें ये बताया था कि जो भी छोटे छोटे क्या होते हैं ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जो भी छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म होते हैं, where it is, where it is, so जो भी छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म होते हैं, जैसे कि आपका अमीबा हो गया, जैसे कि आपका पैरामीशियम हो गया, इन सब लोगों में कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल जो होता है ये इनका एक स्पेशल एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। आई बात मेरी समझ में? तो अमीबा, पैरामीशियम, इन सब में कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। कैसे रोल प्ले करता है आप समझिए। जैसे कि मान लीजिए कि ये जो पैरामीशियम है ये बहुत ज़्यादा एक्सेस वाटर ले चुका है, ओके। इस एक्सेस वाटर से पैरामीशियम और अमीबा वगैरह के शरीर में न्यूट्रिएंट्स आते हैं, पानी आता है, सारी चीज़ें आते हैं। सारा काम कर लेने के बाद जो भी एक्स्ट्रा वाटर बचा है वो सब हम लोग किस में भर देते हैं, कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल में भर देते हैं। जब आपने कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल में पानी भरा तो देखेंगे आप, देखिए पानी आया अंदर, कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल में भर गया, वो बड़ा हो गया, बड़ा हो गया और बड़ा हो गया। बड़ा होने के बाद अब आप देखेंगे धीरे से वो क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा और फिर सारा पानी जो है इससे बाहर निकाल देगा। तो इस पानी के अंदर क्या है, इस पानी के अंदर वेस्ट है, इस पानी के अंदर वो सारी वेस्ट मटेरियल है जो एक सेल ने या पैरामीशियम ने प्रोड्यूस की है। सो, इसका एग्जाम्पल क्या है, प्रोटोजोआ, अमी प्रोटोजोन्स जो होते हैं, जो कि जियार्डिया हो गया, आपका आपका अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, यूग्लीना हो गया, इन सब में इनका एक कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल होता है जो बॉडी के एक्सेस वाटर को through the contractile vacuole remove किया जाता है। मैकेनिज्म आप देख रहे हैं, फिर से एक बार देख लीजिए आप अच्छे से। देखिए पानी निकला बाहर, पानी पूरा निकल गया। अभी मैं यहाँ से शुरू करती हूँ, पूरा पानी निकल गया और वो पिचक गया, देख रहे हैं आप, पिचक गया, ठीक, पिचकू हो गया, ओके। देन उसके बाद पानी आया, इसके अंदर भर गया, फूलता जा रहा है, मोटू हो गया, मोटू हो गया, बहुत मोटा हो गया। उसके बाद वो बर्स्ट हुआ, जब बर्स्ट हुआ तो सारा पानी इसने निकाल दिया। Done. So this is the excretion by the contractile vacuole. Okay, now अगर मैं बात करूं, अच्छा पहला अगर क्लासिफिकेशन में हम लोग बच्चों देखें कि पहला फाइलम कौन सा होता है, तो इट इज द प्रोटोजोआ, ठीक। उसके बाद दूसरा फाइलम होता है पॉरीफेरा और तीसरा फाइलम होता है सीलेंट्रेटा, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं किसकी, अगर मैं बात करूं पॉरीफेरा की, किसकी बात करूं बच्चों, पॉरीफेरा की, तो इनके बॉडी में इनकी जो सेल मेम्ब्रेन होती है, क्या होती है, सेल मेम्ब्रेन, वो एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है एक्सक्रीशन के लिए, क्योंकि ऑलरेडी ये सिंगल सेल हैं या टिश्यू वाले ऑर्गेनाइजेशन के हैं, या मैं कहूँ कि इनके पास कोई स्पेशल एक्सक्रीटरी ऑर्गन तो है नहीं, तो ये क्या करते हैं कि सीधा पानी लेते हैं, सारा जो काम हुआ वो कर लेते हैं और उसके बाद फिर उसी बॉडी सरफेस से बाहर जाने देते हैं। Now let me draw diagram of the hydra, ठीक है। जैसे कि या अपन लोगों ने पॉरीफेरा के बारे में देखा होगा, स्पॉन्जेस के बारे में देखा होगा, सुना होगा। स्पॉन्जेस की बॉडी में बहुत सारे छेद होते हैं, स्पंज जो होते हैं, बहुत सारे स्पंज अपन लोगों को पढ़ने हैं अभी, तो स्पंजेस की बॉडी में बहुत सारे छेद होते हैं, बहुत सारे, सारा पानी जो है वो छेद से अंदर आता है, ठीक है। छेद से अंदर आने के बाद सपोज दैट कि मेरे पास ये कोई एक स्पंज है, ठीक है, सपोज दैट कि मेरे पास ये कोई एक स्पंज है, डन, आई बात समझ में, ओके। अब इस स्पंज में वी हैव सो मेनी छेद और पोर्स। इस स्पंज में हमारे पास बहुत सारे छेद होते हैं, ठीक है, सो वी हैव पोर्स, ठीक, और इसके ऊपर भी आपको एक सेंट्रल पोर दिखेगा, ठीक, ओके। सो जब आप पानी अंदर ला रहे हैं, यहाँ से सबसे पानी अंदर आ गया, ये देखिए सबसे पानी अंदर आ गया, आ गया। अब उसके बाद यहाँ पर ये क्या है, इसकी central cavity, let me write this with which colour, black colour, okay. ये इसकी है सेंट्रल कैविटी। सेंट्रल कैविटी का मतलब जो उसके बीच की जगह है, यहाँ पर उसका पूरा मेटाबॉलिक प्रोसेस होगा। यहाँ पर क्या होगा बच्चों, मेटाबॉलिक प्रोसेस। मेटाबॉलिक प्रोसेस क्या होता है, शरीर को कार्य करने की कर, कर, कार्य कराने वाली क्या प्रक्रियाएं, ठीक है। तो पानी अंदर आया, इस पानी के माध्यम से क्या क्या आया, इस पानी के माध्यम से न्यूट्रिशन आया, इस पानी के माध्यम से ऑक्सीजन आया, इस पानी के माध्यम से सब कुछ आया। इस सेंट्रल कैविटी में जो उसने करना था वो सब कर लिया, न्यूट्रिएंट को तोड़कर एब्जॉर्ब करना था कर लिया, ऑक्सीजन ले लिया, सब ले लिया। बदले में उसको क्या दिया, वेस्ट दिया, कार्बन डाइऑक्साइड दिया।
और फिर जितना भी पानी है वो इस सेंट्रल पोर से, जैसे जो आपका मेन वाला पोर है, इससे बाहर होकर एनवायरनमेंट में चला जाएगा। ठीक है, तो आप क्या देख रहे हैं कि इनकी बॉडी में जो एक्सक्रीटरी मटेरियल है वो सबका एक्सक्रीटरी जो पार्ट है वो कहाँ है, बॉडी सरफेस पे है। ओके, आई बात समझ में? तो ये सिंपल जो है डिफ्यूजन प्रोसेस होता है। सिंपल डिफ्यूजन का प्रोसेस का मतलब ये कि जब इनके शरीर में न्यूट्रिएंट और ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, ओ माय गॉड, ठीक, तो पूरे पोर से चीज़ें अंदर आती हैं from higher concentration to the lower concentration. जब इनका काम हो जाता है तो फिर ये चीज़ों को बाहर कर देते हैं। तो ये पूरी कहानी हो कहाँ रही है, ये पूरी कहानी हो रही है थ्रू द स्किन, ठीक है, थ्रू द स्किन. तो स्किन के माध्यम से किसी भी चीज़ को अंदर या बाहर करते हैं। जैसे कि मैं आपको ये एक और चीज़ दिखाती हूँ, ध्यान से देखिए। सो सपोज दैट कि अभी क्या हुआ है, बिल्कुल ध्यान समझिएगा कि इन लोगों ने क्या किया है, ये एक प्रोसेस है सेल में किसी भी चीज़ को अंदर लेना है, ठीक है। तो मान लीजिए कि फैगोसाइटोसिस आप लोगों ने प्रोसेस पढ़ा होगा, तो आप क्या देखते हैं कि कोई भी खाना जो है वो पैक होकर आता है, जिस चीज़ में पैक होकर आता है, जैसे कि मान लीजिए कि कोई सेल है, okay, let me write this, जैसे कि कोई सेल है, ठीक, जैसे कि कोई सेल है, तो सेल ने उसको फैगोसाइट कर लिया, अपन ने उसमें पढ़ा ना फैगोसाइटोसिस की प्रोसेस साइड उसमें सर्कुलेशन में। तो जब उसने खाई कोई चीज़, सपोज दैट कि मैं ये बोल रही हूँ कि अमीबा ही है, ठीक है, अमीबा भी जनरल सरफेस के थ्रू भी एक्सचेंज करता है, एक्सक्रीट करता है। तो मान लो कि अमीबा ने कोई चीज़ खाई तो उसने एक चैम्बर में पैक कर लिया, ठीक है। जब उसने अपने चैम्बर में पैक कर लिया, the chamber is known as vesicle. अब इसके अंदर उसको तीन टर्म करना है, डाइजेशन वाइजेशन करना है, सब कुछ यहाँ पे डाइजेस्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पे पूरी चीज़ें क्या हो गई, डाइजेशन हो गया। अब इसको रिमूव करना है, तो आप देखिए कि ये जो अनडाइजेस्टेड वेस्ट था, क्या था ये बच्चों, अनडाइजेस्टेड वेस्ट था, ये अनडाइजेस्टेड वेस्ट बॉडी के सरफेस से बाहर हो गया। आप मेरी बात को समझ रहे हैं जो मैं कह रही हूँ कि बहुत सारे ऑर्गेनिज्म ऐसे भी होते हैं जिनमें खाना एक पैकेट में पैक हो जाता है, which is called as food vacuole, which is called as food vacuole. किसमें होता है, अमीबा में होता है ना। तो जो भी खाना आता है वो फूड वैक्यूल में पैक हो जाता है, फूड वैक्यूल के अंदर डाइजेशन वगैरह होता है, उसके बाद जितना भी अनडाइजेस्टेड वेस्ट है वो बॉडी सरफेस से बाहर हो जाता है। तो मैं अगर बात करूं अमीबा की, तो अमीबा में भी वेस्ट जो होता है वो आपका स्किन होता है और कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल होता है। वैसे ही स्किन जो होता है वो पॉरीफेरा में होता है। So this is the sponge, sponge को हम पॉरीफेरा भी कहते हैं, ठीक है। साइकॉन का मान लीजिए ये एक एग्जाम्पल है, it is the Sycon, Sycon is a type of sponge. Coelenterata जिसमें हाइड्रा एक बेहतरीन एग्जाम्पल है स्किन से वेस्ट को बाहर निकालने के लिए। तो मैंने आपको स्किन से एक्सक्रीशन करने के लिए कितने ऑर्गेनिज्म बताए, मैंने आपको तीन बताए, एक अमीबा बताया, हाइड्रा बताया, साइकॉन बताया, ठीक है। ये सीलेंट्रेट पूरे स्किन से ही बाहर करते हैं, इवन पॉरीफेरा भी पूरे ही वेस्ट को स्किन से बाहर करते हैं, because they don't any type of excretory organ. तो जब आप अमीबा के फूड वैक्यूल से वेस्ट को बाहर निकालते हैं, मेरी बात समझिए, अमीबा ने फैगोसाइटोसिस करके, फैगो मतलब खाना, साइटोसिस मतलब सेल, तो जब अमीबा ने फैगोसाइटोसिस करके सेल को अंदर लिया, खाने को अंदर लिया, तो वो उसने किसमें भरा बच्चों? फूड वैक्यूल में भरा। फूड वैक्यूल में पूरा डाइजेशन वगैरह कर लिया, सब हो गया। उसके बाद फूड वैक्यूल में जो भी अनडाइजेस्टेड वेस्ट था उसको बाहर कर दिया। थ्रू what? सोचो यार, इतनी देर से मैं बोल रही हूँ, किससे बाहर किया? स्किन से। इतनी बात आपको समझ में आई? इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं? तो हमने दो एक्सक्रीटरी ऑर्गन पढ़े अभी, दो एक्सक्रीटरी पार्ट पढ़े। एक हम लोगों ने पढ़ा क्या, बताइए मुझे क्या पढ़ा? एक हमने पढ़ा कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल और एक हमने पढ़ा सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। Now let's talk about the special types of cell, ठीक है, which is the flame cells. Okay, now let's talk about the flame cells. जैसे कि, अ, जैसे कि ये आपको दिखाई दे रही है फ्लेम सेल्स का अरेंजमेंट, ठीक है, ये जो आपको वाइट वाइट दिखाई दे रही है, it is the flame cell arrangement, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं जैसे कि पॉरीफेरा हो गया, सिलेंट्रेटा हो गया, प्रोटोजोआ हो गया, ठीक है, इनमें था सेल मेम्ब्रेन और आपका कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल। उसके बाद जो फाइलम आता है वो होता है प्लेटीहेलमिन्थ्स। क्या होता है? प्लेटीहेलमिन्थ्स। प्लेटीहेलमिन्थ्स का मतलब होता है आगे पीछे से चपटा, आगे पीछे से चपटा। तो प्लेटीहेलमिन्थ्स के अंदर हमेशा वो ऑर्गेनिज्म आते हैं जो आगे और पीछे से चपटे होते हैं, बिल्कुल चिपके हुए, ठीक है। इनके पास एक स्पेशल एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है जिसे आप कहते हैं फ्लेम सेल्स, ठीक है। क्या कहते हैं? Flame cells. ये जो किसमें पाए जाते हैं? फ्लैट वॉर्म्स में पाए जाते हैं, और उसका फ्लैट वॉर्म्स का एक बेहतरीन एग्जाम्पल है प्लेनेरिया। प्लेनेरिया में पता है आपको बच्चों क्या मिला था सबसे पहले? आई स्पॉट मिला था, ठीक है। हम मतलब हम स-, ये समझ पाते कि आई कहाँ रहती, तो वो प्लेनेरिया से मिली थी, ओके। तो प्लेनेरिया से हमको ये पता चला कि बेसिकली हम भविष्य में चल के आंखें बनेंगी, ठीक। तो प्लेनेरिया के पास देखो, प्लेनेरिया तैर रहा है, कितना बेहतरीन है क्यों, ठीक है। तो प्लेनेरिया के पास फ्लै-, फ्लैट, जो उनके पास स्पेशल सेल्स होती हैं एक्सक्रीशन के लिए, इन्हें आप क्या कहते हैं बच्चों? इन्हें आप कहते हैं, where it is, where it is, it is, इसे आप कहते हैं फ्लेम सेल्स। क्या कहते हैं? Flame cells. इसे हम कहते हैं प्रोटोनेफ्रीडिया भी। प्रोटो मतलब पहले, नेफ्रीडिया मतलब कह सकते हैं नेफ्रॉन के। तो सबसे पहले जो एक्सक्रीटरी सेल हमको मिली ना कि भाई ये स्पेशल सेल है, ये एक्सक्रीशन ही करेगी, तो ये जो स्पेशल सेल्स होती हैं, आ, ये प्रोटोनेफ्रीडिया कहलाती है। प्रोटोनेफ्रीडिया का नाम आपको पता है कैसे पड़ा? आपके पास नेफ्रॉन होते हैं अपने पास, तो प्रोटो मतलब सबसे पहले, तो most primitive type of excretory cell is called as protonephridia, ठीक है। तो ये होती हैं फ्लेम सेल्स, ठीक है। ये किसमें पाई जाती है? फ्लैटवॉर्म में, ठीक है। कुछ रोटिफर्स में होती हैं जो बिल खोद के रहते हैं, और कुछ एनिलिडेंस भी में भी रहती है, और कुछ सिफेलोकॉर्ड में भी रहती है। सिफेलोकॉर्ड का मतलब होता है जिनके में रीढ़ की हड्डी या वर्टिब्रल कॉलम सर से लेकर पूंछ तक होती है, या जिनके पास सर होता है, okay, it is called as cephalochord. Cephalochord मतलब रीढ़ की हड्डी फ्रॉम सर टू कमर, ओके।
इसका एग्जाम्पल है एम्फिऑक्सस। ओके, तो इनके पास बॉडी में फ्लेम सेल्स होती हैं, दीज आर द प्लेटीहेलमिन्थ्स। ये फ्लेम सेल्स अलग-अलग जगह से, अलग-अलग जगह से वेस्ट को कलेक्ट कर लेती हैं, ठीक है। कलेक्ट करने के बाद इनके पास, आपको पता है इनके पास ना एनस नहीं होता है। एनस का मतलब जहाँ से वेस्ट बाहर करना है, तो इनके पास नहीं होता। तो इनके बॉडी में फ्लेम सेल अलग-अलग जगहों पर होती हैं, बॉडी के अलग-अलग जगहों से वेस्ट को कलेक्ट करती हैं और फिर उसी जगह से बाहर कर देती हैं, ठीक है। They are primarily concern with ionic fluid volume regulation, osmoregulation, ठीक है। ये हमेशा ऑस्मो रेगुलेशन का काम करती हैं, जो भी बॉडी में एक्स्ट्रा सॉल्यूट और वाटर है उसे कलेक्ट करके उस जगह से बाहर कर देती हैं। So in this lecture, so this is the Platyhelminthes. In this lecture we learned the aim of the excretory system, what is the excretion, aim of the excretory system, excretory organ in the amoeba which is the contractile vacuole, excretory organ in porifera and coelenterate, and excretory organ in the platyhelminths. So in the next class I will tell you the excretory organ with two, uh, मतलब actually I will tell you the excretory organ in more of the phylums, ठीक है। सारे phylums का next class में और बताऊंगी। So see you in the next class. I hope you learned and enjoyed the video. अगर नहीं समझ में आया, इसमें एक्चुअली कुछ ऐसा था नहीं समझने का, नेक्स्ट क्लास में थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। So see you in the next class. घर पे रहना और सेफ रहना और पढ़ाई करते रहना। Thank you so much.